तो Ant-Man 3 इंडिया में ओफिसली रिलीज हो चुकी तो तुम्हारा भाई फर्स डे फर्स सो देखकर आ गया है तो इस मुवी के रिव्यू करना तो बनता है Ant-Man in the Worst Contaminie MC की पहली मुवी थी जिसने मुझे कमाल का experience दिया है जहां MC का Face 4 बहुत ही बुरा रहा था वहीं ये मुवी सब कुछ कवर कर देती है Ant-Man 3 आपको वही पुरानी Marvel मुवी की तरह फील होगी जिसे लोग देखना चाहते Face 5 के Multiverse Saga और Kang Dynasty के स्टार्टिंग के इसाब से ये मुवी जवर्दस्त माल थी तो वीडियो को पूरी तरह से आगे बढ़ाने से पहले इसकी एक छोटी स्टोरी समरी सुना देता हूँ तो पहले ही में spoiler alert देता हूँ बात में एम मत कहने के fire तो ने spoiler alert नहीं दिया तो मोटा मोटी यही कानी रहती है कि अपनी केसलिंग अब बिगडल बची बन चुकी है जिसे ठीक तरह से पिम पार्टे के लिए यूस करना नहीं आता और इसी वज़े से वो पूलिस के आतो पकड़ी जाती है जिसका सोट आपने ट्रेलर में भी देखा होगा एंट पेन और ओप एक फेमा सेवेंजर के साथ वो दोने एक बिजनिसमें भी बन चुके है लेकिन एहे सारी चीज़े आपको खुशिया नहीं दे सकती केसी को आज भी अपसोस है कि वो अपने डेट के साथ बड़ी नहीं हो सकी आगे वही फेमली वाला ड्रामा होता है और बाद में केसी सबको अपनी न्यू कौन्टमरेल सेटरलाट दिखाती है जो कौन्टमरेल में सिगनल बेशती है और इसके बाद मोर्डोक उन सबको कौन्टमरेल में खिस लेता है और कौन्टमरेल के अंदर जाते ही वो सारे फेम को ढून रहा हुआ था वो बताऊंगा तो बहुत बड़ा स्पोईलर हो जाएगा इसलिए मुवी के स्टोरी लान यहीं तक रखते हैं तो इस मुवी में क्या अच्छा था और क्या बुरा था तो पहले ही में स्क्रिप्रेटर की तारीफ करना चाहूंगा क्योंकि उन्होंने स सारी चीज़े जिन्दा है आप कुछ भी में जिन्दा होगी यहां तक की स्पेस्टिपी जिन्दा क्रेटर से बने हुई है क्रियोचर और एक चीज में खामिया होती है और इस मुवी में भी खामिया है स्क्रिप्रेटर ने मुवी के सारी बाकी चीज़ों पर इतना जियान दिया है कि मुवी के वो सबसे बड़े क्रेक्टर केंग दा कॉंकरोड को बिल्ड़ अप करना ही बुल गए मुवी में तो ये तो दिखाया गए कि उसने ट्रिलियन लोगों की जान लिये और इसी के साथ उसने एवेंजर यहां तक उसने थोर को पी डिफेक्ट किया हुए है और ऐसे करेक्टर को आप चीटियों से मार खिला रहे हो केंग का पूरा करेक्टर इस मुवी में बिकार के रख दिया है पेले तो केंग की एंट्री आधि मुवी होने के बाद होती है और यही चीज़ मुवी की सबसे बड़ी माइनस पॉइंट थी उनको कॉंटम रेल को ए कि यह जरू किसी बड़े पावरफुल करेक्टर नहीं बनाया होगा और आखरी सवाल केंग की सिन्यूमर्श या फ्यूचर से इसी के साथ मेरी दोनों थीरी वाली वीडियो सच हो गए जिसमें मैंने एक वीडियो में बताया था कि केंग कैसे से लेस्टियल टिकनोलीजियो और भी ज़्यादे निखर के आती और रहे अपनी केथरी न्यूटन मतलब अपनी कैसे लिंग जिसकी स्क्रिन टाइम ज़्यादा होने के बावजूद उसकी एक्टिंग ठीकी थी और बाके के बच्चे हुए एक्टरस के लिए मेरे पास एक वर्ड निकलता है क्या बात है स फैन हो तो आपको डेफिनेटले एमुई पसंद आएगी क्यूंकि आपने इस मुई के पिछले दो पाट देखे हो या ना देखो इससे कोई फरक नहीं पड़ता और इसी के साथ अगर आपने इस मुई को देख लिया है तब मुझे कमेंट पे बताना है कि एमुई और भी जादा बेतर बन सकती थी और स्क्रिंट पर दिये के दोने वीडियो को जरू चेक आउट करना और जाते जादे आपकी भाई की इस वीडियो को लाइक और हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए